आम तोर पर अधिकांश फंगस यानि की कवक मिठी के साथ पेड़ों की जड़ों में कुथे रहते हैं। इसे वुडवाइब वेब कहते हैं, जिसमें माइसीलियम के द्वारा पेड़ एक दूसरे से बात करते हैं। तो ऐसे में जिन्दा रहने के लिए नन्ना पौदा, पुराने और लंबे व्रिक्षों से इसी माइकोराइजल नेटवर्क के द्वारा ज़रूरी खनिश पदात प्राप्त करते हैं। इंग्लेंड युनिवर्सिटी ओफ रीडिंग द्वारा डगलस फर पेड़ों पर किये गए अधियन में एक रोचक बात सामने आई हैं। जिसके मुताबिक ये पेड अपने रिश्यदारों यानि की अपने जैसे दूसरे पेड़ों की जड़ों को पहचान लेते हैं। और उन्हें फंगल नेटवर्क के मार्धियम से कारबन और खनिश पदात भेशते रहते हैं। पारिस्थिती की विज्ञानी सुजैन सिमर्ड ने अपने शोत में पाया की पेड़ों में कवक नेटवर्किंग, अपने कारबन स्त्रोत को सुरक्षत रखने की आवशकता से प्रेरित होती है। कवक नेटवर्क माईसीलियम से जुड़े पेड़ों को स्वस्थ रखने और साथी साथ कवक की कारबन अपूर्ती के लिए वित्रक की तरह कारे करती है। अपनी इस सिवा के बदले, माईकोराइजल नेटवर्क 30% दी शरकरा प्राप्त करता है, जो कि एक दूसरे से जुड़े पेड़ प्रकाश शंसलेशन द्वारा बनाते हैं। अब शरकरा कवक को उज़ा प्रदान करती है, बदले में माईसीलियम फॉस्फोरस और अन्य खनिश्पदार इकटा कर लेता है, जिसका इस्तेमाल पेड़ो द्वारा किया जाता है। पेड़ और कवक कनेक्शन में हब ट्री सबसे महत्पूर्ण होते हैं। इन्हें मदद ट्री कहा जाता है, जो सबसे ज़ादा अनुभवी पेड़ माने जाते हैं। आम दोर पर हब्ट्री के पास सबसे जादा कवक कनेक्शन होता है। इनकी जड़ें मिट्टी में नीचे पानी तक पहुँशती हैं, जिसे ये नन्य पौदों तक पहुँचाते हैं। माइकोराइजल नेटवर्ग के द्वारा ये हब पेड अपने पडोसी बिमार पेडों के संकट संकेतों का पता लगा लेते हैं और फिर वो उन्हें जरूरी पोशक प्रदार पहुचाते हैं। इन निश्काषों से ये पता चलता है कि पेडों ने अपनी प्रजातियों के अस्तित्य को बचाए रखने के लिए जटिल सह जीवी संबंद विक्सित कर लिया है। Mycorrhizal Network इस संबंद का एक मुख्य हिस्सा है। यो तो कवक अपने फाइदे के लिए काम करते हैं। लेकिन इसी के जरीए वे बड़े से बड़े पेडों के स्वास्ते और अस्तित्यों को संरक्षित करते हैं।